सब्सक्राइब कीजिए बियस आनलाइन इस्टडी यूटूब चैनल को ताकि लेटिस्ट एजुकेशनल वीडियो आपको सबसे पहले मिले कमेटी ने सरकार को अपनी रिपोर्ट सौपी है इदर सिक्षा भाग के साथ मुख्यमंत्री की बैठक हुई है सीम आवास पार के बैठक हुई है बैठक में डिप्टी सीम दिनेश शर्मा मौझूद रहे साथ की साथ बेशिक सिक्षा मंत्री सतीश दुएदी भी इस बैठक में मौझूद रहे हैं एक जुलाई से सेक्षनिक रिया कलाब शुरू करने पर चर्चा इसमें की गई है साथ की साथ ओनलाइन क्लासिस की शिकायतों पर भी चर्चा की गई है और बातचीत करने के लिए हमारे समाधा प्रचांद हमारे साथ फोन लाइन पर प्रचांद क्या अपडेट है यह बिल्कुर अनुपम जिस तरीके से बात करें यह आज सिफ्की सबसे बड़ी छात्र संगटों का जिस तरीके से यहां विवाता तमत राज विश्विद्यालेओं के परिक्षाओं को रद कर दिया गया है COVID-19 के मतरे नजर यह फैसला लिया गया है राजी सरकार की तरफ से साथी साथ इसमें जो कमीटी की रिपोर्ट से कमीटी की रिपोर्ट ने इस पश्ट किया है कि किसी भी तरीके से यहां पर जो छात्रों का प्रमोशन था उसको ले करके जो दिशा निर्देश उसको जारी किया जाएगा साथी साथ COVID-19 के मतरे इस बात का विशेज ध्यार नका जाए कि इंटर्नल एसेस्मेंट की अनुसार ही उनको प्रमोट किया जाए और उनके अंक उसी हिसाब से लेंगे इसको लेकर कि शासेन में भी हाई लेवल मीटिंग चल रही है कि किस तरीके की दिशा निर्देश जारी हो इसको लेकर कि तो हम उपमुखमंति दिनेश शर्मा जी की साथ में समझत राज्य विश्विद्याले के कुलपती है तो ऐसे में जो चाते संगठन बार बार इस चीज का विरोध बज़ रहे थे तो ऐसे में उन चाते संगठनों की बड़ी जीते की जो पोविड मद्य नजर इस तरीके का फैसला है और उनको प्रमोशन दिया जाएगा प्रिशान बहुत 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 शुक्रिया आपका तमाम अपडेट देने के लिए नजर बना के रहेंगे आगे भी हम आपसे अपडेट लेत रहेंगे तो प्रशान पांडे हमारे समभाता बता रहे थे कि कमेटी ने सरकार को अपनी रिपोर्ट सौंप दी है यूपी बोर्ट की परिक्षा में टॉप करने वाले चातरों को सरकार सम्मानित करेगी टॉपर्स के नाम पर एक सड़क बनाई जाएगी या पिर उस सड़क का नाम उनके नाम पर रखा जाएगा साथकी टॉपर्स को यूपी सरकार एक लैपटॉप भी देगी प्रियागराज के कोराओं के रहने वाले चातर प्रांजल ने इंटर्मिडियेट में दूसरा इस्थान हासिल किया जबकि बागपत के रहने वाले चातर अनुराग ने बारवी में टॉप किया है सरकार की इस घोशना से ना सिर्फ टॉपर्स बलकि उनके गाउं के लोग भी काफी खुश हैं लखनौ के जिलादिकारी अभी शेक प्रकाश ने यूपी बोर्ट के टॉपर्स को आज सम्मानित किया जिलादिकारी अभी शेक प्रकाश ने बच्चों को पियम मोदी के एक्जाम वॉर्यर्स डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम की विंग्स ओफ फायर और स्वामी विकारंद और अटल बेहारी वाच्पे की किताबें देका सम्मानित किया खबर दमदार पे आज बसे तना ही नमस्कार